नमस्कार आप देख रहे हैं YIS News रामपूर विधान सभा सीट पर बीजेपी प्रत्याशी आकाश सक्सेना ने जबर्दस्ट जीत हासिल की है वही सपा प्रत्याशी आसिम राजा को हार का मूल देखना पड़ा है रामपूर में बीजेपी प्रत्याशी ने 33702 वोटों के अंतर से जीत दर्ज की है जिसे एतिहसिक बताया जा रहा है इस बीच आकाश सक्सेना ने ABP गंगा से खास बातचीत की इस दोरान उन्होंने जीत के लिए रामपूर की जनता को धन्यवाग दिया और कहा कि अब रामपूर में आजम खान का चैप्टर खत्म हो गया है रामपूर में आज इस जीत पर समर्थकों द्वारा जमकर आतिश बाजी की गई तथा एक दूसरे को मिठाई खिलापर जीत की बढ़ाये दी गई बढ़ाये प्रूसरे की की जब रुटर ओत्म हो गया है कोござले प्ली करते हैं यह सल्ड़ को का बासी छो कर दो जर घर लार को 최तिव जड है स DLC otros कि तुमेंट पेघट है यही थन्होरा जड्सराइं ड्समाओन मलाओज़़ज़ज़ज़ज inte मलाओज़ज़ज dejar मलाओज़ज़ज़ज़ा थूपैंचारीक यहेे 정ering ऑ्याँ व राउम है भी है ρो भी है आज रामपूर में इसके लिए रामपूर के मसलुमान सब भाईयों को मेरा बहुत बहुत आभर्वेक करता हूँ और विश्वास दिलाता हूँ कि जिस विश्वास के साथ तुन्हों ने मुझे चुना है मैं उस पर खरा उतरूँगा आजादी के बाद पहली बार आज भारतियंता पार्टी यहां विजी हुई है इसके अलावा कश्मीर के बाद पहली विदान सबाय रामपूर की स्विट ऐसी है जहां पर सत्तर प्रदिशत से ज्यादा जहां मुसलिम है और उसमें आज योगी सरकार पर जो विश्वास जताया है यहां के मुसलिम भाईयों ने उसके लिए मैं सभी का रामपूर की जंता का बहुत हाथ जोड के मैं बहुत अभार विक्त करता हूँ और मैं विश्वास दिलाता हूँ यह रामपूर में जो असी साल सन असी के बाद से हिंदू और मुसल्मानों के बीच में जो यह खाई पैदा की गई थी उस खाई को मिटाने का पूरा प्रियास करूंगा और इश्वास ने चाहा एक नए रामपूर का निर्माड करने में कहा जारहे है कि आजम खाई का जो राजनेतिक करियर है कि तरफ थो कका है फिर दो चSi सब सिखने के बात होगी और कारोबार की सबसे इस सब्थे मैं नारे के साथ हम यहां उत लेते मैइदान में रामपूर में वापिस इस उद्योग नगरी का दर्जा दिलवाएं